Hi guys welcome to my YouTube channel cute raby. आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि दिवाली में अपने रैबिट को कैसे सेफ रखें। So without wasting any further time let's get started. सबसे पहली बात गाइस, रैबिट को बिल्कुल मज़ा नहीं आता है जब आप लोग पटाखे फोड़ते हैं, उसके ईयर्स को बहुत नुकसान पहुंचता है उससे। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे पहले पॉइंट में, जिससे आप लोग रैबिट को सेव रख सकते हैं दिवाली के टाइम पे। तो पहला पॉइंट हमारा आता है कि आप किसी भी ऐसे कमरे में रैबिट को ना रखें जिस कमरे में सामान कम हो, उससे इको ज़्यादा होगा और रैबिट और ज़्यादा डरेगा। सेकंड पॉइंट आता है, आप ऐसा ना करें कि आप खुद के घर में ही क्रैकर्स फोड़ रहे हैं, क्योंकि अगर आप खुद के घर में ही क्रैकर्स फोड़ेंगे तो रैबिट तो परेशान होगा ही, क्योंकि ऑटोमेटिक क्रैकर्स की आवाज़ रैबिट तक जाएगी, क्योंकि क्रैकर्स नॉइज़ पॉल्यूशन भी करते हैं नॉर्मल एयर पॉल्यूशन की तरह। और जैसे कि मैंने आपको लास्ट पॉइंट में बताया कि आप क्रैकर्स ना फोड़ें, और क्रैकर्स ना फोड़ने के साथ साथ आप लोग अपने नेबर्स को भी कह सकते हैं कि हम लोग एक गेट टुगेदर कर सकते हैं, या फिर हम लोग मिठाइयाँ खाएंगे, बहुत फ़न करेंगे, खेलेंगे, लेकिन क्रैकर्स ना फोड़ें, सिर्फ रैबिट की वजह से ही नहीं, वैसे भी। और गाइस हमारा अगला पॉइंट आता है कि रैबिट को जिस भी कमरे में आप रखें उसमें एक सही अमाउंट में पानी, सही अमाउंट में खाना और कुछ खेलने के टॉयज़ भी रख दीजिए, जिससे रैबिट इंटरटेन रहे और उसका मतलब पटाखों पे ध्यान ना रहे। और अगर आपका रैबिट पानी नहीं पी रहा है, कई लोगों का रैबिट पानी नहीं पीता है, तो उसके लिए भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो ज़रूर देखिएगा। फिर गाइस हमारा लास्ट पॉइंट आता है, रैबिट को कभी अकेला उस कमरे के अंदर, क्योंकि दिवाली तो लोग बहुत देर तक मनाते हैं, इसलिए कभी भी रैबिट को एक कमरे के अंदर एक से दो घंटे के लिए अकेला ना छोड़े। वो वैसे ही डर रहा होगा थोड़ा बहुत तो, और और ज़्यादा डर जाएगा, क्योंकि एक बार को आप पटाखे नहीं जलाओगे लेकिन आसपास के लोग हो सकता है जलाएं, आपकी बात ना माने, क्योंकि लोगों को भी तो जलाने होते हैं पटाखे, लोगों के घर किड्स होते हैं तो उनका मन करता है पटाखे जलाने का। इस वजह से आप आते रहिए अपने कमरे में, रैबिट को पेट करते रहिए और एक बार देख लीजिए कि वो सेफ़ है। और अगर आपका रैबिट बेड के नीचे बैठा है तो उस चीज़ को सही समझें, रैबिट को निकालें ना बेड के नीचे से, बेड के नीचे आवाज़ कम पहुंचेगी और रैबिट सेफ महसूस करेगा। तो चलिए गाइज़ आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं बाद में। बाय गाइज़। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आएगा उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए गाइज़ आज के लिए इतना ही, मिलते हैं बाद में। Bye guys, stay safe, stay home और आप लोगों की दिवाली बहुत अच्छी जाए। Bye guys.